तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Wali Dakni की दो gazal को समझने वाले हैं, जो कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर 34 एंड 35 है। मतलब कि दो चैप्टर 34 और 35, दो चैप्टर आज के इस एक वीडियो में कंप्लीट होने वाला है। दोनों चैप्टर क्या है, gazal है, और इन दोनों gazal के राइटर जो हैं, शायर आप बोल सकते हैं, वो एक ही हैं, Wali Dakni. मतलब दोनों gazal किसके द्वारा लिखा गया है, तो Wali Dakni के द्वारा लिखा गया है। और आप लोग जानते हैं Wali Dakni बहुत बड़े उर्दू के एक बहुत बड़े कदीम शायर थे। कदीम शायर मतलब क्या, बहुत ही प्राचीन, बहुत ही पुराने शायर, प्राचीन काल के शायर Wali Dakni थे, ठीक है। और Wali Dakni को माना जाता है कि Wali Dakni जो है ना, शुमाल और जुनूब के दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं। मतलब शुमाल और जुनूब यानी कि उत्तर और दक्षिण के दरमियान, उत्तर और दक्षिण के बीच एक पुल की तरह दिखाई देते हैं, क्योंकि उर्दू को दक्षिण से उत्तर की ओर फैलाने का जो श्रेय जाता है, योगदान सबसे ज़्यादा Wali Dakni को जाता है। मैं आप लोगों को बताई, अभी उर्दू के एक बहुत बड़े कदीम शायर थे, बहुत पुराने शायर, प्राचीन काल के शायर, और इतने बड़े शायर थे ना, इनका नाम Wali Dakni क्यों पड़ा, जरा यहाँ पर समझ लीजिए। इनका नाम Wali Dakni इसलिए पड़ा क्योंकि ये एक दक्कन के बहुत बड़े शायर थे, दक्कन यानी कि दक्षिण के, इसीलिए Wali Dakni के नाम से मशहूर हो गए, ठीक है। तो ये दक्कन के बहुत बड़े शायर थे जिसको जैसे Wali Dakni के नाम से मशहूर हो गए, और इन्हीं की वजह से दक्कन से यानी कि दक्षिण से उर्दू शायरी शुमाल यानी कि उत्तर की ओर फैली थी, सोचिए। और इनकी शायरी नए नए शायरों के लिए, जो जदीद यानी कि मॉडर्न ज़माने के शायर थे, उनके लिए इन, मतलब इनकी शायरी जो है ना नमूना बन गया था। सभी लोग जितने भी नए शायर थे इनकी शेर व शायरी को नमूना बनाकर शायरी किया करते थे। सोचिए, बहुत बड़े ये शायर थे, इनकी मतलब इनकी जितनी भी तारीफ़ किया जाए ना कम है। Wali Dakni अपने ज़माने के बहुत बड़े शायर थे। और याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि शुमाल और जुनूब के दरमियान किसे पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है, ऑप्शन में दिया रहेगा Wali Dakni, धीरे से टिक कर दीजिएगा, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया है और हो सकता है कि आप लोग एग्जाम में पूछें, तो याद रखिएगा। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि Wali Dakni के बारे में पता लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था कि ये कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, क्योंकि बहुत ही कदीम शायर थे, प्राचीन काल के शायर थे, इनके बारे में पता नहीं लगा पाए लोग कि कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए। लेकिन जो भी रिसर्चर थे, रिसर्च किए तो इनके बारे में कुछ मालूमात हुई। तो देखिए क्या पता चला है इनके बारे में। गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक, यानी कि गुजराती रिसर्चर के हिसाब से जब वो लोग रिसर्च किए, पता लगाए तो मालूम हुआ कि Wali Dakni का पूरा नाम जो है, फुल नेम, वो है शाह वलीउल्लाह। पूरा नाम क्या है? शाह वलीउल्लाह। किसके मुताबिक? गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक। और इनकी जाय पैदाइश यानी कि जिस जगह ये पैदा हुए उस जगह का नाम है अहमदाबाद, अहमदाबाद।
अहमदाबाद गुजरात के गुजराती मुहक्किकीन के हिसाब से इनका पूरा नाम क्या है? शाह वलीउल्लाह। और जाए पैदाइश कहाँ है? अहमदाबाद। और तालीम हासिल किए थे, पढ़ाई लिखाई शेख नूरुद्दीन से, शेख नूरुद्दीन। और इनकी वफ़ात हो गई थी 1707 ईस्वी में। ये किसके हिसाब से है? याद रखिएगा, गुजराती रिसर्चर के हिसाब से, गुजराती मुहक्किकीन के हिसाब से। क्वेश्चन पूछ देता है कि गुजराती मुहक्किकीन के हिसाब से, यानी कि गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक Wali Dakni का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन में दिया रहेगा शाह वलीउल्लाह। अगर जाय पैदाइश पूछता है तो ऑप्शन में दिया रहेगा अहमदाबाद। अगर तालीम किससे हुई ये पूछता है तो शेख नूरुद्दीन ऑप्शन में दिया रहेगा। वफात कब हुई तो 1707 दिया रहेगा। जहाँ से भी क्वेश्चन पूछे आप लोगों को सही आंसर टिक करके आना है। अब देखिए हैदराबादी उलमा के मुताबिक, ये तो गुजराती मुहक्किकीन के हिसाब से था। अब देखिए हैदराबादी उलमा जब पता लगाए तो उनका कहना था कि Wali Dakni का पूरा नाम सैयद वलीउल्लाह है। जी हाँ, हैदराबादी उलमा के मुताबिक Wali Dakni का पूरा नाम क्या है? सैयद वली मोहम्मद। अच्छा, सैयद वली मोहम्मद, सैयद वली मोहम्मद ही ना मैं बोली, जी हाँ, सैयद वली मोहम्मद। और जाय पैदाइश औरंगाबाद, मतलब कि जहाँ पर Wali Dakni की पैदाइश हुई थी उस जगह का नाम क्या है? औरंगाबाद। औरंगाबाद में ही पैदा हुए थे। किसके मुताबिक? हैदराबादी उलमा के मुताबिक। और जितने भी मुख्तलिफ मुहक्किकीन हैं, अलग अलग रिसर्चर, वो भी यही बताएं कि सैयद वली मोहम्मद Wali Dakni का पूरा नाम है और इनकी जाय पैदाइश औरंगाबाद है। तो सही क्या है? गुजराती जो मुहक्किकीन बोल रहे हैं वो सही है कि हैदराबादी उलमा बता रहे हैं वो सही है? तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, जो हैदराबादी उलमा बताए थे ना वही सही है। अलग अलग जितने भी रिसर्चर थे वो भी यही बताएं कि इनका नाम, पूरा नाम क्या है? सैयद वली मोहम्मद। तो सही यही माना जाता है कि Wali Dakni का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद है और जाय पैदाइश औरंगाबाद में हुई थी। ठीक है, मतलब इनकी जाय पैदाइश औरंगाबाद है। क्वेश्चन पूछेगा कि हैदराबादी उलमा के मुताबिक Wali Dakni का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद, ठीक है, जाय पैदाइश औरंगाबाद। आगे बढ़ते हैं, तज़किरा गुलशनी गुफ्तार यहाँ पर रहेगा। गुफ्तार के मुताबिक, गुलशनी गुफ्तार के मुताबिक इनके हिसाब से वली ने हज बैतुल्लाह के लिए हज बैतुल्लाह किए और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत भी किए थे। तज़किरा गुलशन गुफ्तार के मुताबिक, मतलब इन्होंने बताया कि वली जो है ना, Wali Dakni, वो हज बैतुल्लाह भी किए थे, यानी कि हज भी किए थे और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत भी ये किए थे। दकनी ज़ुबान थी Wali Dakni की, मैं आप लोगों को बताइए दकनी ज़ुबान थी। और ये अब बोल सकते हैं ना कि बहुत ही टफ उर्दू लैंग्वेज का यूज़ करते थे। इनकी gazal आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग को खुद पता चल जाएगा, से के जगह सू यूज़ करते थे। उस वक्त का जो उर्दू भाषा था ना, उर्दू लैंग्वेज बहुत ही टफ हुआ करता था, बहुत टफ टफ उर्दू लैंग्वेज का यूज़ करते थे। उस तरह का उर्दू लैंग्वेज तो अभी ख़त्म हो चुका है। अभी नॉर्मल जो हम लोग बोलते हैं ये तो आसान सा है, लेकिन पहले के ज़माने में बहुत टफ उर्दू लैंग्वेज का यूज़ होता था, जो अभी बिल्कुल भी बंद हो चुका है। तो वही बात है, याद रखिएगा, Wali Dakni की ज़ुबान क्या थी? दकनी, दकनी ज़ुबान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर जमील जालबी के तहकीक के मुताबिक वली 1720 तक ज़िंदा थे। याद रखिएगा, डॉक्टर जमील जालबी के तहकीक के मुताबिक, डॉक्टर जमील जालबी जब रिसर्च किए थे तो उनके रिसर्च के आधार पर पता चला कि वली जो है ना 1720 ईस्वी तक ज़िंदा थे। लेकिन वली के जो शागिर्द थे ना, Wali Dakni के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट सनाउल्लाह, उन्होंने 1725 में दीवान वली लिखे थे। दीवान वली जब लिखे थे ना तो इसमें सनाउल्लाह यानी कि Wali Dakni के जो शागिर्द थे स्टूडेंट सनाउल्लाह, इसमें दीवान वली में Wali Dakni को ये मरहूम बताए थे। यानी कि इससे हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Wali Dakni की जो मौत हुई होगी वो 1720 से 1725 के बीच में ही हुई होगी। ठीक है, ऐसा मतलब हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। वैसे तो अगर क्वेश्चन पूछेगा कि Wali Dakni की मौत कब हुई तो ऑप्शन में 1707 दिया रहेगा, 1707 ही टिक कीजिएगा क्योंकि यही सही माना जाता है। लेकिन इस तरह कुछ लोग होते हैं अनुमान लगाते हैं, तो कुछ लोग अनुमान लगाए कि हाँ जब डॉक्टर जम, जमील जालबी इतना तहकीक करके बता रहे हैं कि 1720 तक Wali Dakni ज़िंदा थे और प्लस उनके शागिर्द Wali Dakni के जो शागिर्द थे स्टूडेंट वो 1725 में मरहूम लिखे हैं दीवान वली में, मतलब कि 1720 से 25 के बीच में ही Wali Dakni की मौत हुई होगी। इस इस आधार पर अनुमान लगाया जाता है। ठीक है, Wali Dakni जो है ना अपने दोस्त सैयद अबुल मुआली के साथ दिल्ली का सफ़र किए थे। याद रखना है, अब Wali Dakni के दोस्त का नाम क्या था? सैयद अबुल मुआली के साथ ये दिल्ली का सफ़र किए थे और शाह सादुल्लाह गुलशन से उनकी मुलाकात हुई थी। दिल्ली के सफ़र के दौरान शाह सादुल्लाह गुलशन से Wali Dakni मुलाकात किए थे। ठीक है, वली ने शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा को रेख्तागोई की तरफ राग़िब किया। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि Wali Dakni ने शुमाल शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा को किस तरफ राग़िब किया, ऑप्शन में दिएगा रेख्तागोई की तरफ। ठीक है, ये हो गया Wali Dakni के बारे में सारा डिटेल्स। और Wali Dakni की वजह से ही जितने भी शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा थे, यानी कि जितने भी उत्तर भारत के जितने भी शायर थे, वो उर्दू शायरी की तरफ मुतवज्जह हुए सिर्फ़ और सिर्फ Wali Dakni की वजह से। ठीक है, तो I hope आप लोगों को Wali Dakni के बारे में सारा डिटेल्स समझ में आ गया होगा। जितना भी डिटेल्स था मैं आप लोगों को बता दी। अब चलिए इन दोनों gazal को एक एक करके मैं पढ़कर उसका तशरीह कर देती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग समझ लेते हैं Wali Dakni की लिखी हुई gazal को एक एक करके पढ़कर मैं तशरीह कर देती हूँ। सबसे पहले मैं पहली gazal को पढ़ती हूँ, फिर तशरीह करती हूँ, फिर दूसरी gazal को पढ़ूंगी और तब तशरीह करूँगी। ठीक है, ज़रा सुनिएगा Wali Dakni किस तरह लिखे हैं और किस तरह के लफ्ज़ का यूज़ किए हैं अपनी gazal में। देखिए, पहली gazal के स्टार्टिंग में लिखे हैं Wali Dakni कि अगर बाहर अप्स के घर सू मोहन या कदम निकले, तमाशा देखने उसका हर एक सीना सुगम निकले। देखिए, से के जगह सू यूज़ किए हैं। तो बोल रहे हैं यहाँ पर पहली, आप बोल सकते हैं पहले मिसरे में यहाँ पर Wali Dakni बोल रहे हैं कि अगर बाहर अप्स के घर सू मोहन या कदम निकले, अपने महबूब को बोल रहे हैं कि अगर मेरी महबूब जो है ना अपने घर से एक कदम भी बाहर निकाल देना अगर अपने घर से मेरे महबूब एक कदम भी बाहर निकल जाए तो तमाशा देखने उसका हर एक सीने सुगम निकले, तो उसको देखने के लिए सभी लोग इकट्ठा हो जाए और जितने भी लोग इकट्ठा हो जाए मतलब उनके दिल से गम भी निकल आए देखने के लिए, मेरी महबूब इतनी ज़्यादा खूबसूरत है। ठीक है, तो ये पहले लाइन का अर्थ समझ में आ गया। अब देखिए अगले लाइन में क्या लिखे हैं, तेरे मुख के गुलिस्तां की अगर हूरों में शोहरत हो, तेरे मुख के गुलिस्तां की अगर हूरा में शोहरत हो तो हर एक मस्त होकर छोड़ गुलजार इरम निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं कि तेरे मुख के यानी कि तेरे चेहरे की खूबसूरती की चर्चा अगर जन्नत के हूरों में हो जाए ना तो जलनशीलता के वजह से हूरे भी जो है ना जन्नत को छोड़कर इस दुनिया पर आ जाए तुझे देखने के लिए। मतलब अपने यहाँ पर महबूब की तारीफ़ किए हैं, अपनी महबूब की खूबसूरती की तारीफ़ किए हैं कि मेरी महबूब इतनी ज़्यादा खूबसूरत है कि उसकी खूबसूरती की चर्चा जन्नत की हूरों में हो जाए तो हूरे भी बाहर निकल आए मेरे महबूब को देखने के लिए। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अगर ए रश्क ची जावे तू करने सैर मुल्क ची तो हर देवल सो इस्तकबाल को तेरे सनम निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं कि अपने महबूब को बोल रहे हैं कि ए रश्क ची जावे तू करने सैर मुल्क ची, यानी कि जब मेरे मह, मेरा जो महबूब है वो एक शहर से दूसरे शहर जाए घूमने के लिए तो हर देवल से इस्तकबाल को तेरे सनम निकले। मतलब मेरा जो महबूब है एक जगह से दूसरी जगह घूमने के लिए जाए या फिर सैर करने के लिए जाए तो जो मूर्तियाँ होती है जिनमें जान नहीं होती है वो भी उसके सामने इस्तकबाल करने के लिए झुक जाए। मतलब मेरी महबूब इतनी ज़्यादा खूबसूरत है। समझिए कि यहाँ पर अपने महबूब की तारीफ़ किए हैं। फ़ज्र के वक्त अगर दिलबर चले हम्माम के जानिब तो जो सूरज हर एक के दिलों हर एक के दिल सो यक चश्मा गर्म निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं कि फ़ज्र के वक्त सुबह जब अजान होती है तो उस वक्त फ़ज्र के वक्त अगर मेरा महबूब हम्माम के जानिब चले यानी कि नहाने के लिए अगर जाए तो हर देखने वाला इंसान तंग और दंग रह जाए। ठीक है, मतलब उसके दिल से गरम गरम शोले निकलने लगे। मेरी महबूब जो है ना इतना ज़्यादा खूबसूरत है कि फ़ज्र के वक्त जब वो नहाने जाए तो जितने भी देखने वाले हैं देख कर तंग और दंग रह जाए और उनके दिलों से शोला गरम गरम शोला निकलने लगे। ठीक है, ये तारीफ़ किए हैं। वली सौदा ज़दा दिल की हकीकत गर सकूँ लिखना तो दीवाना हो सा निकल पग में बाहर की रकम निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं कि वली अपने आप को तखल्लुस यहाँ पर यूज़ किए हैं, Wali Dakni जो है ना तखल्लुस वली यूज़ किए हैं और बोल रहे हैं अपने आप को कि वली अगर तुझे किसी दीवाना के बारे में लिखना है ना तो तू मेरे बारे में लिखना, क्योंकि मेरे जैसा दीवाना तुझे इस दुनिया में कहीं नहीं मिल सकता है। ठीक है, ये हो गया पहली gazal कंप्लीट। बहुत ही शॉर्टकट में मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ और I hope आप लोग को समझ में भी आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हर एक पॉइंट समझ में आ रहा है। अब देखिए इस gazal से कोई भी लाइन उठाकर आप लोग के एग्जाम में दे दे तशरीह करने के लिए तो I hope आप लोग करके आएंगे, एकदम हंड्रेड परसेंट तशरीह करके एकदम सही सही लिख कर आइएगा, ठीक है। तो पहला जो gazal है वो कंप्लीट हो गया। अब चलिए दूसरी gazal को समझ लेते हैं। दूसरी gazal के स्टार्ट में स्टार्टिंग में लिखे हैं Wali Dakni कि कूचे यार ऐन काशी है, जोगिए दिल वहाँ का बासी है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि कूचे यार ऐन काशी है, यानी कि मेरे मेरा जो यार का गली है, अब यहाँ पर अपने महबूब की ही बात कर रहे हैं। इस gazal में भी अपनी महबूब की तारीफ़ किए हैं और बोल रहे हैं Wali Dakni कि मेरे जो महबूब का गली है ना वो काशी के समान है। काशी मथुरा जो धार्मिक स्थल होता है, आप लोग सुने भी होंगे, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि मेरे जो यार का गली है वो काशी के समान है और जोगी दिल वहाँ का बासी है, मतलब मेरा जो दिल है सिर्फ और सिर्फ वहीं का बासी है। मेरा जो महबूब का गली है वो काशी के समान है और मेरा जो दिल है सिर्फ वहीं का बासी है, सिर्फ वहीं का बाशिंदा है। मतलब मेरा दिल मेरे महबूब की गली में ही लगता है और कहीं नहीं लगता है। तो यही बोल रहे हैं कि मेरा जो जोगी दिल है, मतलब <laughs> मेरा जो दिल है वो महबूब की गली का बासी है, ठीक है। पी के बैराग की उदासी सू दिल पे मेरे सदा उदासी है। बोल रहे हैं यहाँ पर Wali Dakni कि पी के बैराग की उदासी सू, यानी कि जुदाई को याद करके मेरे दिल पर सदा के लिए, यानी कि हमेशा के लिए उदासी छा गई है। ऐ सनम तुझ जबी ऊपर ये खाल हिंदुए हरिद्वार बासी है। बोल रहे हैं कि ऐ सनम, अपने महबूब को ही बोल रहे हैं कि मेरे मह, मेरा जो महबूब है उसकी खूबसूरती, उसकी बना शरीर की बनावट, ये सब जो है ना उसके आगे हिंदुए हरिद्वार बासी है। हिंदुए हरिद्वार बासी मतलब जो हरिद्वार है, धार्मिक स्थल, जितने भी पवित्र धार्मिक स्थल है उसकी तुलना अपने महबूब की खूबसूरती से किए हैं और बोल रहे हैं कि ऐ सनम तेरी जो खूबसूरती है, तेरी शरीर की जो बनावट है उसके सामने हिंदुए हरिद्वार बासी है, मतलब तू पाक और साफ है, तू पवित्र है, तेरे सामने हिंदू और हरिद्वार भी क्या है, बासी है। ये कहने का मतलब यही है, सेंस आप लोग समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। आगे देखिए, जुल्फ तेरी है मौज जमुना की, तिल नजुक उसकी जे तिल नजुक उसके ज्यो सनासी है। क्या बोल रहे हैं, जुल्फ तेरी है मौज जमुना की, तिल नजुक उसके ज्यो सनासी है। यहाँ पर कहना चाह रहे हैं Wali Dakni कि मेरी जो महबूब है उसकी जुल्फ मौज की जमुना के, मौज की जमुना, मैं उल्टा बोल रही हूँ, जमुना की मौज के समान है, ठीक है। बोल रहे हैं कि मेरी जो महबूब है उसकी जो जुल्फ़ है यानी कि बाल, वो जमुना की मौज यानी कि जमुना नदी की लहर के समान है। तिल नज़ुक उसकी जो सनासी है और उसके चेहरे पर जो तिल है वो सन्यासी के समान है। ठीक है, यह सह जुल्फ़ तुझ जखिंदा पर नागनी जो क्यों पे प्यासी है। यहाँ पर भी Wali Dakni जो है अपनी महबूब की तारीफ़ करते हुए कह रहे हैं कि मेरी जो महबूब है उसके जुल्फ़ कमर तक ऐसे लटके हुए जिसे देखकर लगता है कि नागनी जी हूँ। नागिनी मतलब नागिन, नाग नागिन आप लोग फिल्म वगैरह में देखते होंगे, आज सीरियल में सबसे ज़्यादा दिखाता है इच्छाधारी नागिन, सांप से तुरंत इंसान बन गई, इंसान से तुरंत सांप बन गई। ज़्यादातर नागिन ही इंतकाम लेने आती है। मैं अपने माँ बाबा का इंतकाम लेने के लिए आई हूँ, इंतकाम की घड़ी आ चुकी है। ज़्यादातर नागिन सीरियल्स में आती है इंतकाम लेने के लिए, बदला लेने के लिए। नाग तो बहुत कम, जो भी हो, मतलब यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं ना Wali Dakni, इनकी दिली जज्बात को ज़रा समझिए। यहाँ पर अपनी महबूब को बोल रहे हैं कि तेरी जुल्फ़ यानी कि तेरे बाल कमर तक ऐसे लटके हुए हैं जिसे देखकर ऐसा लगता है कि प्यासी नागिन जो है ना कुएं के पास खड़ी हुई हो। ठीक है, जिसकी गुफ्तार में नहीं है मज़ा, सुखन उसका ताम बासी है। यानी कि जिसकी गुफ्तार में नहीं है मज़ा, यानी कि जिस व्यक्ति के अंदर बातचीत करने का तरीका और सलीका नहीं है, जिसको नहीं पता कि बात कैसे करनी चाहिए, उसकी जो बातचीत है ना बासी भोजन के समान है। जिस तरह दो दिन दो तीन दिन का बासी भोजन हो जाता है और दो तीन दिन का बासी भोजन लोग खाना पसंद नहीं करते। अब आप ही को दिया जाए दो तीन दिन का बासी भोजन तो क्या आप लोग खाएंगे? नहीं खाएंगे। तो जिस तरह बासी भोजन को लोग नहीं खाते हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस व्यक्ति के अंदर बात करने की शैली नहीं है, बात करने का तरीका और सलीका नहीं पता है, अगर वो बातचीत करे तो क्या उस व्यक्ति के बात को कोई सुनना पसंद करेगा? कोई नहीं पसंद करेगा सुनना, कोई भी उसके बात को सुनेगा ही नहीं। तो ये बोल रहे हैं कि जिस व्यक्ति के अंदर गुफ्तार करने का तरीका ना हो, जिसकी गुफ्तार में नहीं है मज़ा, यानी कि जिसकी बातचीत करने को तरीका नहीं पता है, जिसकी बातचीत में मज़ा नहीं है, उसका जो बातचीत है वो बासी भोजन के समान है, मतलब उसके बातचीत की ओर कोई ध्यान नहीं देता है, कुछ कोई भी उसकी बात को नहीं सुनता है। ठीक है, ए वली जो लिबास तन पे रखा है, आशिका की नज़ुक लिबासी है। यहाँ पर अपना तखल्लुस वली यूज़ किए हैं और बोल रहे हैं अपने आप को, ए वली जो लिबास तन पे रखा है, यानी कि जो तुम लिबास पहने हुए हो, जो तुम कपड़ा पहने हुए हो, जो लिबास तन पे रखे हो, आशिका की नज़ुक लिबासी है। मतलब कि ये जो लिबास है ये आशिका की नज़ुक लिबासी है, मतलब तुम आशिक का लिबास पहने हुए हो, मतलब कि तुम पूरी तरीके से आशिक बन चुके हो। आशिका की नज़ुक लिबासी है, तुम पूरी तरीके से आशिक बन चुके हो, आशिक का लिबास ओढ़ लिए हो तुम।
ठीक है, तो ये दूसरी gazal थी। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उतना तो टफ था नहीं, आसान है। gazal का कोई भी दो लाइन उठा कर दे आप लोगों के एग्जाम में तशरीह करने के लिए, तो आप लोग हंड्रेड परसेंट सही तशरीह कीजिएगा। प्लस कोई भी ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव हो, कोई भी क्वेश्चन पूछे Wali Dakni से, आप लोग हंड्रेड परसेंट सही बना कर आइएगा, क्योंकि हर एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को बता दी। आई होप आप लोग को हर एक एक पॉइंट समझ में आया होगा। समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं कि हाँ मुझे हर एक एक चीज़ समझ में आया है। और कोई भी डाउट भी बचा हुआ है तो कमेंट में लिख कर पूछ ले, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। ठीक है, चलिए अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी छोटे बड़े भाई बहन हैं आप लोगों के पास, ठीक है, कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।